जल्दी करो तुम तो पीछे रहे गए मुगली जरा धीरे तुम लोब भूत तेज जोड रहे हो इससे धीरे भागना मुश्किल है ओ देखो पहुँच गए पेड़ पर चंड़े में तुम मुझे कोई मात नहीं दे सकता मोगली तुम तेज नहीं दोड़ पाओगे तु सच्चा शिकारी नहीं बन पाओगे और शिकारी नहीं बन सके तो सच्चा भेड़िया नहीं बन पाओगे मोगली मा यहां क्या कर रहे हो तुमने तो बगेड़ा से मिलने का वादा किया था हरे हाँ याद आया मैं तो भूली गया बुद्दू यह बताओ क्या मोगली पहले से तेज दोड़ रहा है हां लेकिन उतना नहीं जितना के हम कड़ी मेहनत से वो अच्छा भेड़िया बन सकता है बहुत अच्छा हां उसे थोड़ी और मेहनत करनी पड़ेगी चलो कितना छोटा था वो कितना लुकी वोड़ी तेचल व यह बताओ व यस्मिनसाई युक्री तो यई युमे उ मुते कि दे ते इस देमो सोब इढ आगे आगे लो होशी नरी जोगी नरी मश्षी विद्धर मो नगले काव मो आगा तो इच्षों नरी बमुल उली। अचिस्फ करेंग ट बदिस हाँ लिए्षा बुछ नयां लिए. लिए लेब़ ऊचिव लिए. लिए लिए लिए। लिए. मुष्यी इडरी मुष्य नगर का ओर आफ बांए अबस्ञ का अबस्टिन अबस्टी अबस्ट जचर कि अबस्ट्र आफ एबस्ट्टन्सित य अबस्ट अबस्टी अबस्ट्यों मेगा सामे बाद चिक्यू नो को कितनी बार कहा है मोगली पेड़ को कस्के पकड़ा करो लेकिन भगी राई ये संबब नहीं है में पास तुमारे जैसे नाकून नहीं है बहुत हो गया मोगली तुमारी शिकायते सुनने के लिए मेरे पास वक्त नहीं ठीक है वक्त नहीं तो भार वे जाओ मैं खुद सीख लूँगा अरे मोगली मोगली सुनो तो भालू लगता है उससे सिखाने में तुम्हें मुश्किल हो रही है मुश्किल हो रही है काश तुम समझ पाते तो क्यों सिखा रहे हैं उसे मौगली हमारी तरह शिकार करना चाहता है समझे कुछ साउधानी से गिर जाओगे का तुम सब कुछ सीखना चाहते हो लेकित इतनी जल्द बाजी ठीक नहीं अच्छा हो गया तुम आगए का अगली बार चोट भी लग सकती है मौगली इतनी मेनत क्यों करते हो मैंने पिता जी को वचन दिया था तुमारा मतलब मोती हाँ मैं शूरवीर बनूँगा मोगली पर सुनते तो तुम हो नहीं बगीरा डाटने से कोई लाब नहीं तुम भी जानते हो मोगली बगीरा तुमारी कितनी फिकर करता है फिकर और मैं मैं क्यों फिकर करूँ मैं फिर गल्टी नहीं करूँगा मैं चला अरे मोगली कहा चल दिये अपना वचन निवाने मोगली ने वचन दिया था मोती को वचन दो मोगली तुम बहादुर बनोगे अपनी महत की देख भाल करोगे पिता जी आपनी पिता जी पिता जी पिता जी पिता जी लुझ मोगली पिता जी मा, वो हमें कहीं नहीं मिला, फिर गाया? मैंने उससे तीन चार बार कहा था. आज राथ सब मिलेंगे. अगर वो नहीं आया तो बहुत बुरा होगा. क्या मैं उससे फिर दूढने जाओ, मा? हाँ, लेकिन शाम को पंचाय शुरू होने से पहले. अब लोग ध्यान से सुनो अब मुश्किल है मैंने तुम सब को इसलिए बुलाया है शेर खान जो अब तक शान था अब जंगली बंदरों के साथ मिलकर उतपात मचा रहा है मैं इस जुन्ड के हर सदस्य को खबरदार करता हूँ कि वो महा नदी के उस पार न जाएं ओ, मोगली मैंने तुम्हें कितना डूंडा माफ कर दो ना तुम्हें कितनी बार कहा है कि सभा में समय पर आया करो वो चान बहुत सुन्दर दिख रहाता न तो मैंने सुचा क्योंना जील तक घूमाऊं क्यों नहीं, तुम हमेशा अलग जो रहना चाहते हो सभा में देर से आकर तुमने ये साबित कर दिया कि तुम सच्चे भेडिया नहीं हो बस करो लीला, बहुत हो चुका चुप रहो अकडू मैं सच कह रही हूँ ये कैसा भेडिया है, जो शिकार नहीं कर सकता मैं एक मनुष्य को अपने जुंड में रखने के खिलाप हूँ मैंने सुन लिया लीला, लेकिन हमें मोती से किया वादा नहीं भूलना हम, मोती होगा एक हीरो अच्छा होगा हम बीते दिन भूल जाए जा कहा? बैस करो, सुनो अकड़ू लीला ठीक कहती है, मोगली सभा में देर से आया था मोगली, क्षमा मागो मुझे शमा कर दो तो क्या इसे माफ कर दिया? नहीं दादा जी, कभी नहीं मोगली हमारी विरादरी का तो हो ही नहीं सकता वो, वहाँ है अब जाओ वो ठीक कर रहा है अवा का रुफ देखते है पर उसे अभी बहुत सीखना है अरे रुट जो, अरे का भाग रहो अरे बापी साजो हाँ तुम की लीला? मैं तो यही थी, तुमने देखा ही नहीं क्या हो रहा है मोगली? मोटी का पेटा और इतना डरपो मुझे तो बस हैसे आ रही है चुप रहो सरपंश तुम पर बहुत नाराज होगा लड़ो मत अब आएगा मजा तुम सब को मालूम है कि आपस में लड़ना नियमों के खिलाफ है लीला की गलती है उसने हमारा खरगोश पकड़ा क्या मतलब तुम्हारा खरगोश शिकार पर किसी का नाम लिखा होता है क्या हाँ होता है बस करो बंद करो वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा सरपंश बीच में बोलने की माफी चाहता हूँ यही वक्त है मॉगली के इम्तिहान का क्या सुर्फ मेरी परिक्शा होगी केवल तुम्हारे और लीला के बीच एक प्रतियोगिता होगी मैं और यह तुम्हारे और मॉगली के बीच दरनے की ज़रूरत नहीं अगर तुमें अपने पर विश्वास है ओफ दादजी क्या तुम्हें डर लग रहा है लीला हो तैयार हाँ ठीक है मोगली थेरो इस प्रतियोगिता में मैं लीला से मुकाबला करूँगा मोगली को खुद लड़ना होगा वो हमेशा अपने भाईयों का साहरा नहीं ले सकता लेकिन मैं, मैं याद है मोगली तुमने मोती से क्या वादा किया था मोगली मैं तैयार हूँ हाँ, मैं तैयार हूँ तुम फिर चुक गए क्या तुम तैयार हो प्रतियोगीता कल है हो जाओंगा मैं बीच में न बोलता पर तुम तो तैयार नहीं चिनता नहीं मैं कल तक तैयार हो जाओंगा तुमें दो खरगोश और तीन पक्षी अकेले ही पकड़ने होंगे समझे और ये काम आसान नहीं मुझे मन्जूर है बच्चा भी नहीं कह सकेगी ये हुई न बात मोगली तुम हो मोती के असली सपूर मैं साबित करके ही रहूंगा काश मैं तुम्हारी मदद कर सकता ये सही नहीं होगा मुकाबला इसलिए रखा है कि मोगली अपनी बहादूरी साबित कर सके मालूम है मालूम है काश मैं मोगली को अपनी गती और ताकत दे सकता तक्यों जरूर जीत जाता तुम दोनों ही तो मेरी ताकत हो धन्यवाद क्यों है मौगली, मा, कल के लिए आराम कर लो मौगली, मा, मैं कल्लू और अक्डू से इतना अलग क्यू हूँ, मेरे पंजे उन जैसे क्यो नहीं, बताओ, क्या खरगोश के दाथ पहने होते हैं, मालूम है खरगोश के दाथ पहने नहीं होते, और बारह सिंगा के, उसके भी नहीं, जिनके पहने दाथ नहीं होते, तो क्या उन्हें पकड़ना आसान हो जाता है, आ, बारह सिंगा बहुत तेज जोड़ता है, खरगोश के लंबे कान होते हैं, दूर तर चुन सकता है, पक्षी फूर हो जाते हैं, और थोड़े जानवर अपने बचाओं के लिए बद्बू छोड़ जाते हैं, है न मा, सब जानवरों के पंजे या पैने दाथ नहीं होते, सब के अलग-अलग गुण होते हैं, क्यों मोगली, तुम्हारे पास ऐसे क्या गुण है, जो तुम्हारे काम आ सके, दाथ और नाखुन के अलावा? दाथ और पंजों के इलावा? फिक्र मत करो, एक दिन में कुछ नहीं होता, लीला से हार भी गए तो आसमान न तूट पड़ेगा, आदमी की संतान हो तो क्या, आखिर रहोगे तो मोती की आउलाद, इसका मुझे कोई सबुत नहीं चाहिए. ओ, मेरी प्यारी माँ. मोगली, लेला, समझ गये ना? सूरज डुबने से पहले, बिना किसी मदद के, तुम दोनों को दो खरगोश और तीन पक्षी पकड़ने होंगे. अगर मोगली जीत गया, तो वो इस विरादरी का हो जाएगा. हाँ? तियार हो, जाओ. इश्वर तुम्हे सब खलता दे. तुम जीत सकते हो मोगली. मोगली, तुम किसी से कम नहीं हो. अपने आपको कमज़र मत समझना. नहीं, मैं किसी लाइक नहीं, मैं कुछ नहीं कर सकता. तुम्हे सकते हो मैं यहीं कर सकता. मैं यहीं कर सकता. तुम्हे सब्सक्राइब कर दूँगी कि मैं स्रेष्ठ हूँ. वो देखो, नदी पार एक काला अनूठा खरगोश. पकर लिया! यह है कान की चीज़! शेर कान! शेर कान! एक अच्छी खबर! दिला हमारी इलाके में गुस आई है! हाँ, हमने अभी उसे नदी पार करते हुए देखा है! उसकी इतनी हिम्मत! बताव, वो अकेली थी या मोगली भी साथ था? मोगली? वो तो नहीं था उसके साथ? कोई बात नहीं! लीला के साहरे हम उस छून तक पहुंच सकते हैं! मुझे यकीन है मोगली भी उसके साथ जरूर होगा! क्या हुआ शेर खान? एक पुराना जखाम है जो रह रहकर परिशान करता है! मोती की देन है यह! शेर खान! मोती मुझे वो बच्चा दे दे! अभी क्या भी? नहीं! मैं पहले भी कह चुका हूँ! मोगली मेरा बेटा है! फिर से कह रहा हूं उसे मेरे हवाले कर दो! वरना लड़ने के लिए तयार हो जाओ! ना! मैं मोगली के लिए अकेला लड़ूंगा! क्यापक के लात्र शाया! यर्यापक। यह अदै clicking. क्यूары अपसुआ यहनती यहाँ क्यापक। क्यूर्च को साफ हु हाँ कि अघए-पस्त! तोलादी approximately कि तोछ्षक्षैं.. वे मुँए-टुए मार दिया, मार दिया, मार दिया वाह, सुन्दर मैं हमेशा मनुष्य की बुद्धी का कायल रहा हूँ, शबास तुम कबसे यहां हो, बगीरा? शुरू से हाँ, मुझे तो तुम्हारी फिक्र थी ओ, बगीरा हाँ, मैं तुम्हारा पीछा करता रहा और तुम्हें पताई नहीं चला, तुम्हें चौकनने रहना चाहिए अच्छा? क्या हुआ? शेर खान के आने की जितावनी शेर खान आ रहा है सूरज डूब रहा है सरपंच, सरपंच कौन है? क्या हुआ? क्या बात है? लगता है लिला शेर खान के इलाके में चली गई है क्या? पर कैसे? तुमने चतुरा इसे काम लिया लेकिन आते आते देर कर दी मा ठीकी कहती ती, ये काम सिर्फ मैं कर सकता हूँ इसी लिए मैं खुश हूँ सुनो, अगर कभी जुन से बाहर कर दिये जाओ तो मेरे पास आकर रह सकते हो क्या? मेरा मतलब है अगर जुन से निकाले जाओ तभी ओ बगीरा ओ लीला शेर खान और लीला अब बचके कहां जाओगी? नहीं बचेगी एक रास्ता है देखो निशानना चुके फूट पड़ो लीला पर वा तैर क्यों नहीं रही है? लबता है बेहोश हो गई है तो दूब रही है मुझे बचाना होगा मुझे पकड़े रहाओ मोगली आखिर बचके जाओगे कहां मैं हार गया सरपन जी मुझे माफ कर दो मुकाबले में जीत का उतना महत्व नहीं जितना किसी की जिंदगी बचाने का और अब तुम हमारी बिरादरी के सदस्य से बनने के लायक हो शुक्रिया धन्यवाद सरपन्च मोगली माच करो मुझे गुदगुली हो रही है तुम्हे कोई इत्राज है लेला म hacके लेला म्हेरा भच्री टेसल लीत ुम्हे म्हेरा कर दो कर दो